नेक्स्ट पॉइंट्स देख लेते हैं, नेक्स्ट पैरोग्राफ के वेरी वेरी लॉंग अगो, देर वर नो एनिमल्स इन पंबुपती, और रेप्टाइल्स यानि कि बहुत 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 टाइम पहले की बात है कि यहां पंबुपती में कोई भी एनिमल्स नहीं थे, यानि कि जानवर नहीं थे, केवल रेप्टाइल्स थे, यानि कि रेंगने वाले ही जानवर्स थे ठीक है, रेंगने वाले जानवार थे, they had a meeting every month, वो जो जानवार थे, reptiles थे, उनकी हर महीने meeting हुआ करती थी, their leader, उनका एक leader था, makra, उसका नाम makra था, would chair the meeting, वो meeting की क्या करता था, अगवाई करता था, chair the meeting मतलब, उसकी meeting की अगवाई करना, ठीक है, misusing his power, वो क्या करता था, अ forest makra ने, snakes और tortoise को order दिया, किस लिए, कि वो जंगल को छोड़ कर चले जाए, tortoise में सोता है, खचुआ, और snakes मतलब, साप आपको पता ही होगा, अब, start करते है, next story को, next, हमारा जो paragraph है, it happened a long, long time ago, यानि कि ऐसा बहुत बहुत पहले हुआ था, he began, यानि कि जो grandfather थे, उन्होंने बताना, start किया, हमारे जो narrator है, उसको, so long ago, that there were no schools and no teachers, जैसे कि बहुत पहले की बात है, हम जानते हैं, कि पहले नहीं तो schools होते थे, और नहीं teachers होते थे, children lived in caves with their parents, जो बच्ची होते थे, उनको गुफाव में रहना पढ़ता था, अपने parents के साथ, and helped them to collect fruit and berries from the forest, और वो क्या करते थे, अपने parents की मदद करते थे, किस लिए, berries मतलब, दाना, कहां से लाने में, fruits यानि की फल और दाने लाने में, अपने parents की मदद करते थे, वो बच्चे जंगल से, लेकर आते थे, at that time, उस समय, there were no tigers or panther, there were no tigers or panther, there were no tigers or panther, और elephants in pambupati forest, मतलब उस समय क्या था, नहीं, वहाँ पर कोई elephant होते थे, there were only reptiles, पambupati में केवल क्या थे, reptiles, यानि कि सिर्फ रेंगने वाले ही, जानबर हुआ करते थे, there were only reptiles, many kinds of reptiles, यानि कि ये जो reptiles थे, वो कई तरीके के थे, now you know what reptiles are, वैसे तुमको पता है, तुम्हें अब पता है कि reptiles क्या होते हैं, snakes, crocod रेंगने वाले, इनकी बॉड़ी पर क्या होते हैं, यानि कुछ धारिया जैसे होती है, and it lays eggs, और ये जो reptiles होते हैं, क्या देते हैं, अंडे देते हैं, every month, हर महीने, the reptiles of Pambupati had a big meeting, Pambupati के reptiles के हर महीने, एक बड़ी meeting हुआ करती थी, everyone came, उस meeting में सबी लोग आते थे, the pretty excited snakes, यानि कि बहुती जदा उसकता के साथ snakes आते थे, जो सुन्दर दिखते थे, the slow thoughtful tortoise, यानि कि बहुती धीरे विचारशील, thoughtful मतलब विचारशील, और काफी धीरे होते हैं, tortoise जैसे कि सब भी जानते हैं, उनकी जो चाल होते हैं, वह स्ल के meeting का एक picture दी हुई है, ये ऊपर जो दिया है, आपका ये मकरा है, ये meeting को cheer कर रहा है, और ये सबी रैप्टाइस यहान नीचे दीए हुए हैं, okay, next पंटते हैं, and the moody crocodile, और ऐसे crocodile आते थे meeting में, जो कि moody होते थे, grumpy, because they were out of water, और grumpy होते थे, grumpy means होता है, जो हम जिनने बोल सकते हैं, कि जल्दी गुसा आता है, मतलब जो short tempered हम उने बोल सकते हैं, क्योंकि वो क्या करते थे, out of water, उन्हें पानी के बाहर रहते थे, वो बाहर आना पड़ता था, the president of these meetings was Makra, this meeting का president कौन होता था, Makra होता था, the biggest crocodile of the forest, Makra जो होता हो क्या था, forest का सबसे बड़ा crocodile था, all the animals thought, सभी जानमा समझते हैं, सोचते थे, he was very important, कि वो बहुत ज़्यादा important है, when someone is strong and powerful, क्योंकि क्या होता है, जब कोई बहुत ज़्यादा मजबूत और शक्तिशाली होता है, you know, तुम जानते हो, it is difficult not to go along with what he says or does, तो तुम जानते हो कि जब कोई बहुत ज़्यादा तो उसके against जाना है, जाने कि उसकी किसी भी बात के खिलाफ जाना बहुत ही मुश्किल होता है, या जा पर यह कहना कि वो जो कह रहा है, वो सही रही है, मतलब उसके against जाना ही विरोध करना बहुत मुश्किल होता है, now one day a strange thing happened, अब क्या हुआ एक दिन बहुत ही strange सी कोई बा मही, सबता के पहले में ही यह महीने की क्या थी, मेटिंग हो रही थी, मकरा, send a letter to मकरा ने क्या क्या क्या, एक letter sent किया, किसको, the tortoises, tortoises के पास उसने एक letter sent किया, मकरा ने asking them not to come to the meeting, उनको यह मतलब कहते हुए, क्यों को meeting में नहीं आना है, आशित है, the big old star tortoises, यह क्या था, tortoise था, उसका नाम था, आशित है, with black and yellow pictures on his shell, उसके shell पे क्या थी, मतलब जैसे होता है, जो tortoises होते है, उनके ऊपर, इक होती है, शेल होती है, उसी के अंदर वो लोग अपने सर को भी चुपा लेते, प्रोटेक करने के लिए, खुद को घर बढ़ा के इस तरीके से रहते है, उसके अंदर, तो उसका जो shell था, उस पे क्या थे, yellow और black color की lines थी, pictures थी, was very angry, उसे क्या था, वो लेटर पढ़ के बहुत जादा गुस्ता आया, what does this mean, इसका क्या मतलब है, he shouted, वो चिल आया, how dare they, उनकी हिम्मत कैसे हुई, but not one of the tortoises had the courage to attend a meeting, लेकिन उनमे से किसी भी tortoise का इ इस थे, the other so many, जबकि बागी जो raptized थे, वो बहुत जादा थे, before the meeting, the gent makra polished his teeth, before the meeting, यानि कि meeting से पहले, जो makra था, वो क्या करता था, अपने teeth को polish करता था, किस के साथ, red flowers, यानि कि, लाल कोई फूल थे, उनसे वो अपने, उनको teeth को साफ करने के लिए, polish करता था, red flowers, of the tree by the river एक tree से, जो कि क्या था, river के पास था, till they sparkle, जब तक कि वो चमक नहीं जाते थे, तब तक वो क्या करता था, उन flowers को अपने teeth पे रब करता था, everyone was waiting for him at the meeting place, सभी लोग क्या कर रहे थे, meeting place, यानि की meeting की जो जग है थी, वहाँ पे उसका wait कर रहे थे, इंतिजार कर रहे थे, brothers and sisters He began, जो वो meeting में आया, तो उसने बोला, भायो और बहनो, all the reptiles, सभी मितलब reptiles को, even the beautiful king cobras, stopped talking, उसने जैसे ही आके बोला, भायो और बहनो, सारे जो reptiles थे, यहां तक की, जो केंग को रहे था, वो सभी विलकुल चुप हो गए Makra continued his speech, Makra ने अपनी speech को आगे continue किया, I have decided that we don't need the tortoises, मैंने यह decided कि हमें tortoises की, हमारे forest में कोई जरुरत नहीं है, I have told them not to come today, मैंने उनको बता दिया है कि उनने आज meeting में नहीं आना है, brothers and sisters, can you tell me why we don't like the tortoises, क्या तो मझे बता सकते हो कि हमें tortoises क्यों पसंद नहीं है The reptiles looked this way and that, जो सारे reptiles थे वो इधर उदर देखने लगी, they felt very uncomfortable, उनको बहुत ही मैं असुविधाजनक feel हुआ The snakes hissed anxiously, जो snakes थे वो, मैं जब एक दम उनकी आवाज होती है न, snakes का जो sound होता है, वो hiss hiss करते हैं, इस तरीके से जो snakes थे उन्होंने hiss किया ठीक है, कहाँ पर थे है, जी, anxiously हम पहले भी पट चुके हैं, चिन्ते तोकर, ता लिजार्स रिंगल्ड, रिंगल्ड दिया, जो लिजार्स थी उन्होंने अपनी पूँच को इदर उदर हिलाया, दा क्रकडायस ओपन दिया, जो जो क्रकडायल थे उन्होंने अपने, जो खोलाट अपन सकेशी अपनी पनी जूपड़ थे उन्होंने से खोलाट अइडर और जादा खोल दिया, जो जो चोटी बट ना बट koskar, कोई मोel ऑ शिंगल्ड उन्होंने यह ज चिल्लाय होंने दियाा जैसे बड़ कोंग म साथनद संधल क्राव जो डर को प्रीकड़ थर द मकरा फिर से चल रहा है कि कोई आई थिंक्स निंग, so loudly that the fruit in the tree above him rained down, जैसे वो बहुत तेज चलाया मकरा, तो जिस fruit के नीचे वो लोग meeting कर रहे थे, उसकी तेज आवाज से वहाँ पर एक क्या था, उसके उपर से जो fruit था, वो उसकी तेज आवाज से नीचे आकर नीचे गिरा range down, नीचे आके गिर गया, मतलब उसकी आवाज से एकदम से जैसे जंजनाट होई, तो जो tree था, जिसके नीचे वो लोग meeting कर रहे थे, उसमें से एक fruit नीचे तूटके गिर गया, after that, no one had the courage to speak, और ऐसा जब होते हुए देखा, तो किसी में भी इतनी हिमत नहीं थी कि कोई मकरा cleared his throat, मकरा ने अपने गले को साफ किया, ऐसे करते हैं इस तरीके से, and showed a few few more teeth, और उसने अपने कुछ और दांतों को दिखाया, well, he said, उसने कहा, I will tell you why we don't like the tortoises, मैं तुम्हें बताता हूँ कि हमें tortoises क्यों पसंद नहीं हैं, they are so slow, वो बहुत slow होते हैं, धीरे होते हैं, they even carry their houses on their backs, यहां तक कि वो क्या करते हैं, अपने घर को अपने back, यानि कि अपनी पीट पे ढूते हैं, who ever heard of such a stupid thing, ऐसे अनब बेवकूफी वरी चीज़ के बारे में किसी ने कभी सुना होगा, now you lizards, तुम छिपकली हो, you live in tree, तुम ट्री पे रहती हो, would you ever carry a tree on your back, क्या तु तुम कभी किसी tree को अपने back पे carry करोगी, डूकल ले जाओगी, would you, क्या तुम ऐसा करोगी, small, छोडी, frightened voices answer together, डर हुई आवाज में सभी ने एक साथ answer दिया, no, we would not, but, नहीं हम ऐसा नहीं करेंगे, लेकिन, no buts, now, अब कोई buts नहीं, now, listen, सुनो, I have told the tortoises that they will have to move out of pambupati, मैं ने tortoises को बता दिया है, कि उन्हें पambupati से जाना है, when they go, वो कब जाएंगे, we will have more of everything, जब वो चले जाएंगे, तो हमारे पास हर चीज जादा होगी, more food, जादा खाना होगा, more water, जादा पानी होगा, more space, जादा जगे होगी, I want them out by tomorrow, मैंने उन्हें बोला है, कल से जाने के लिए, but because they are such slow coaches, slow coaches मतलब वो बहुत जादा धीरे होते हैं, चलने में बहुत ही काफी, late latif होते हैं, I have given them one week, इसलिए मैंने उनको एक अफ़ते का time दिया है, by next Tuesday, अगले Tuesday तक, we don't, we won't have a single tortoise, single tortoise left in this jungle, मतलब उसने बताया कि next Sunday आएगा, तब तक हमारे पास, इसमें हमारी में एक भी tortoise नहीं बचेगा, and by the following Tuesday, और next Tuesday तक, they were all gone, वो सभी चले गए, at first the animals were sad, starting में तो सभी जो जानवरते हैं, वो दुखी हुए, but then they realized that, लेकिन जब उने realized हुआ, what makra has said was true, कि makra ने जो कहा था, वो सबकुस सच था, there was more food, more water, उनकी पास अब ज्यादा खाना था, ज् and more space for them, और उनकी लिए काफी जगह थी अब रहने के लिए, but soon, लेकिन जल्दी ही, a strange smell begin to fill the forest, एक अजीब सी गंधने, एक अजीब सी smell ने, उन सब पूरी जंगल को घेड लिया था, it was the smell of rot, यह जो smell थी है, किस की smell थी, rot की smell थी, छीख है, rotting fruit on the ground, यानि कि, जो fruits से वो सब क्या हो गए थे, जमीन में सडने लगे थे, जो fruits थे, वो सब जमीन में सडने लगे थे, animals in the river, tortoises, rotting animals, यानि कि, rot means होता है, सडने की जो गंध होती है, this was what the tortoises used to eat, यानि कि, यह जो चीज थी, जो उनके सडने की, जो smell आ रही थी, उससे सभी लोग परिशान थे, लेकिन, यह वही चीज थी, जिसे क्या कहते थे, tortoises खाते थी, यह उनका खाना था, and even makra had to go out, अब makra को भी क्या था, go about holding his nose with his big claws, यहां था कि makra को भी अब जब वहां से निकलना होता था, तो उसको अपनी nose को क्या करना था, पढ़ता था, अपने बड़े पंजे से अपने ना को, बंद करके चलना पढ़ता था, उस smell की वज़े से, a month passed by, एक महीना निकल चुका था, and then the same thing happened all over again, और वही चीज़ फिर से हुई, but this time, लेकिन इस बार, it was the snakes, यह snakes की बारी थी, makra wrought them one of his letter, makra ने उनको क्या किया, letter लिखा, makra ने उनको letter लिखा, they were to leave the forest, कि उनको भी अब जंगल छोड के जाना है, and since they could move fast, और वो काफी जल्दी चल सकते थे, they had to go in a day, वो तो काफी, वो चलते थे, speed से चलते हैं, जो snakes होते हैं, इसलिए अब क्या था, उनको जाना था, एक ही दिन में, naga, the head of the snakes, naga जो तो क्या था, snakes का head था, वो क्या गईता था, उसी ने latter को पड़ा, pleaded for more time, उसने, मतलब ज्यादा समय के लिए, pleaded मतलब विंती की, but makra would not give in, लेकिन makra ने उनको समय नहीं दिया, at the meeting, meeting के समय, he silenced the others, उसने, और लोगों को, जो बागी सबी लोग थे, meeting में, involved थे, उन सभी को उसने शान्त कर दिया, the lizards and crocodiles, जो कि lizards और crocodiles की बचे थे, with even louder shouts, या था कि बहुती जिसे, चिला कर, and threats, और उनको धम की दी, snakes are slimmy, snakes जो होते हैं, कैसे होते हैं, slimmy, यानि कि घिनोने होते हैं, उसने कहा, कि जो snakes होते हैं, काफी, घिनोने होते हैं, slimmy means, घिनोने, he said, उसने कहा, and they make funny noises, और वो अजीब तरीके की आवाजे निकालते हैं, who wants such weird creatures around, कौन चाहेगा कि ऐसे भदे, जो creature, यानि कि जो जीब होते हैं, अगेन, दुबारा, no one dare to disagree with मकरा, किसी की भी हिम्मत नहीं हुई मकरा से, मैं दब उसकी अगेंस जाने के, उसे disagree होने की, and so the snakes left, तो इसलिए फिर क्या हुआ, जो snakes थे, वो भी वहाँ से चले गए, for a while, कुछ समय के लिए, the animals of the forest were happy, जो जानवर थे, जंगल के, वो खुश हुए, because they had been a little afraid of the, क्योंकि, वो क्या करते थे, उन्हें थोड़ा बहुत डर लगता था, किस से डर लगता था, उनको snakes से, क्यों, you never knew when, one of them might lost his temper, क्योंकि तुम नहीं जान सकते हो, कि उन्हें से कब के कौन अपना temper lose कर दे, यानि कि कब किसको गुस्ता आजाए, and spit some venom at you, और तुमारे उपर को poison थो कर दे, venom मतलब होता है, poison, जो जहर होता है, ठीक है, out of them, oh sorry, at you, and it took only a little poison to kill you, after all, और ये केबद तुमारे लिए थोड़ा सा poison काफी था तुम्हें मारने के लिए, okay, so ये paragraph भी आपका complete हुआ, ये next paragraph के आपके points है,